आप देख रहे हैं जनतंतर टीवी नेशन वन एग्री मार्केट यानि के एक राष्ट एक क्रिशी बाजार एक मार्ग खुल गया है किंदे मंत्री मंडल में एपी एमसी मंडियों के बाहर बाधा मुक्त व्यापार की अनुमती देने वाले अध्यदेश को मंजूरी दे दी गई है क्रिशी उत्पादन व्यापार और बाणेज अध्यदेश 2020 राजसरकारों को मंडियों के बाहर किये गए क्रिशी उपज की बिक्री और खरीद पर टेक्स लगाने से रोकता है और किसानों को लाभकारी दामों पर अपनी उपज बेचने की स्वतंतरता देता है सरकार का दावा है कि मंडियों के बाहर व्यापार करने के लिए कोई इंस्पेक्टर राज नहीं होगा और मंडियों के बाहर बाधा रहित व्यापार करने में कोई खानूनी बाधा नहीं आएगी केंदर सरकार ने किसानों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें मजबूती देने वाले प्रस्ताफ को मन्सूरी दे दी है केंदर सरकार ने मंडियों और इंस्पेक्टर राज को हटाने वाले कानून को लागू कर दिया है सरकार का दावा है कि अब देश का किसान भी अमीर बनेगा उसे अपने अनाज को कहीं भी बेचने की आजादी होगी किसानों के लिए वन नेशन वन एगरी मारकेट का रास्ता साफ करते हुए केंद्री मंद्री मंडल ने अधिसूचित, AP, MC मंडियों के बाहर बाधा मुक्त व्यापार की अनुमती देने वाले अध्यादेश को मंजूरी दे दी है बताते चले कि कृशी उत्पादन व्यापार और वानिच्य अध्यादेश 2020 राज्य सरकारों को मंडियों के बाहर किये गए कृशी उपज की बिक्री और खरीद पर टैक्स लगाने से रोपता है और किसानों को लापकारी मुल्ले पर अपनी उपज पेचने की स्वतंत्रता देता है कृशी के बारे में आईतियासिक फैसले हुए है किसान की पचास साल से जो मांगे थी वो आज़ पूरी हो रही है पहला अत्यावश्यक कानून Essential Commodities Act अत्यावश्यक वस्तू कानून उसमें किसान हितेशी सुधार किये गया है यह कानून कब बना था बहुत पहले बना था जब देश में किल्लत होती थी आज कोई किल्लत नहीं है कृशी उत्पादन की बहुतायत है और इसलिए ऐसे समय ऐसे बंधन डालने वाले कानून की ज़रुवत नहीं थी मंद्री मंदल के फैसले की घोशना करते वे कृशी मंद्री नरेंदर सिंग तोमर ने कहा कि मौजूदा APMC मंडियां काम करना जारी रखेंगी राज्ये में APMC कानून बना रहेगा अतिरिक्त व्यापारिक मौके पैदा करने के लिए है ताकि प्रतिसपर्धा की वज़ह से किसानों को फसल का सही मुल्य मिल सके आवशक वस्तु अधिनियम मैं भी संसोधन किया जा रहा है यह भी निश्यद रूप से किरसी उत्पाद के छेतर में एक बड़ा और करांतिकरी कदम है आज आवशक वस्तु अधिनियम मैं संसोधन और किसान उपज व्यापार बानिज संबर्दन्स और सरली करण अध्यादेश और दूसरा हमारा मूल्य आस्वसन क्रसी सेबाओं के करार के लिए किसानों का ससक्ति करण और संवरक्षन अध्यादेश अध्यादेश पास होने के बाद पैनकार्ड वाले किसी भी किसान से लेकर कमपनियां, प्रोसेसर और एफपियो अधिसूचित मंडियों के बाहर फसल बेच सकते हैं खरदारों को तुरंद या तीन दिन के अंदर किसानों को भुकतान करना होगा और माल की डिलिवरी के बाद एक रसी त्रदान करनी होगी प्रिशी मंत्री ने कहा कि मंडियों के बाहर व्यापार करने के लिए कोई इंस्पेक्टर राज नहीं होगा और मंडियों के बाहर बाधा रहित व्यापार करने में कोई कानूनी बाधा नहीं आएगी ब्यर रिपोर्ट जनतंत्र टीवी तो ये पहली बार नहीं है जब एक राष्ट एक विवस्था की अधारना के आधार पर मोधी सर्वकार ने किसी योजना का श्री गरनेश किया हो हाली में लॉक्टाउन के कारण पूरे देश में मजूरों की समस्या को देखते हुए सरकार ने एक देश एक राष्ट कार्ड की विवस्था का एलान किया था क्या थी ये योजना और इसकी योजना के माध्यम से कैसे मिलेगा फायदा इस रपोर्ट में देखिए केंद सरकार की महतुकांश्री योजना एक देश एक राष्ट कार्ड एक जून से 20 राज्जों में लागू हो गई है एक जून से योजना में तीन और राज ओडिसा, सिक्किम और मिजोरम जुड़ गए है इसके साथ ही उन राज्जों की संख्या 20 हो गई है जहां ये योजना लागू हो चुकी है इस इसकीम का फायदा उन राष्ट कार्ड धारकों को होगा जो दूसरे राज्जों में नौकरी करते हैं राशनकार्ड धारक देश के किसी भी हिस्से की सरकारी राशन दुकान से कम कीमत पर अनाश खरीद सकेंगे इस इसकीम से अभी 67 करोड लोगों को फायदा मिलेगा खाद एबम सार्वजनिक वित्रण मंत्री राम विलास पासवान का दाबा है ये योजना मोधी 2.0 सरकार की एक महतपूर उपलब्दी है और मार्च 2021 तक यदेश में लागू हो जाएगी अब आपको दिखाते हैं कि One Nation, One राशनकार्ड योजना आखिर क्यों खास है बीस राज्यों में राशनकार्ड के लिए एक जून से One Nation, One कार्ड की ओजना लागू राशनकार्ड किसी भी राज्य में बना हो उसका राशन खरीदने के लिए उप्योग होगा One Nation, One राशनकार्ड का सबसे ज़्यादा फाइदा मज़दूरों और गरीवों को होगा होने पर भी राशन की सुबधा मिल सकती है कारण है कि वितमंत्री ने कहा है कि जिसके पास राशनकार्ड या कोई कार्ड नहीं है उन्हें भी राशन की मदद दी जाएगी आठ करोड प्रवासी मज़दूरों को होगा इसका फाइदा इसमें 35 करोण रुपए का खर्च होगा राज सरकारों के जरिये इससे कारगर बनाया जाएगा अगले दो महीने तक ये प्रक्रिया लागू रहेगी इस योजना से लावार्थी अब किसी भी एक P.D.S. दुकान से राशन लेने के लिए बाद नहीं होंगे बलकि इससे दुकान मालिकों पर निर्भरता घटेगी और ब्रश्टा चार में कमी आएगी देश में योजना को लागू करने के लिए भी P.D.S. दुकानों पर P.O.S. मशीने लगाई जाएंगी इस योजना के तहट P.D.S. के लाभरतियों की पहचान उनके आधार कार्ड पर Electronic Point of Sale से की जाएगी जैसे ही राज सभी P.D.S. दुकानों पर P.O.S. मशीन की रिपोर्ट देंगे वैसे ही उन्हें एक देश एक राशन कार्ड योजना में शामिल कर लिया जाएगा इस योजना की श्वाद 2019 में नोगस्त से हुई थी सबसे पहले चार राज, महराष्ट, गुजरात, आंधरप्रदेश और तेलंगाना इसमें शामिल थी उस समय योजना को राशन कार्ड, Partability नाम दिया गया था इसके बाद से ही सरकार इसे अन राजों में लागू करने की योजना पर काम कर रही है फिलहाल पश्चिम बंगाल, दिल्ली, तमिलनाडू, असम, आंधरप्रदेश, मेगाले, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, चंडीगल, पांडुचेरी, अंडमान और निकोवार, लक्षदीप और शत्तिसगड में इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा हलाकि सरकार का लक्ष है कि मार्च 2021 तक इसे पूरे देश में लागू कर दिया जाए ब्योरो रिपोर्ट जनातंत्र टीवी और अब बात करते हैं एक देश, एक टैक्स विवस्था की मोधी सरकार ने एक जुलाई 2017 में एक देश, एक टैक्स विवस्था यानि कि जीस्टी को लागू किया था इसे लेकर विरोध शुरू से ही देखने को मिला कभी राज्य अपने हक के लिए लड़ते नजर आए तो कभी छोटे से लेकर बड़े उद्द्योग और बैपारी इससे परिशान नजर आए दिखाते हैं आपको कि इस बिल के पीछे सरकार का क्या मकसद था और वो कितनी काम्याब हुई एक देश, एक कर प्राणा ली 2017 में लागू किया गया जीस्टी क्या देश में जीस्टी से हुआ फाइदा आखिर क्यों होता है जीस्टी का विरोध एक जुलाई 2017 देश में एक कर्विवस्था लागू की गई सरकार का तर्ख था कि जब देश में अलग-अलग तरह के टेक्स नहीं बलकि एक टेक्स होगा और वो होगा जीस्टी बड़ी बात है कि आज भी जीस्टी के अलावा कई टेक्स देश में लग रहे हैं हाला कि जब बात जीस्टी की हो रही है तो हम बताते हैं आपको आखिर ये क्या है और इसे कैसे बाटा गया है भारत में अलग-अलग टेक्सों को खत्म करने के लिए GST लागू किया गया था पहला C GST, इसके अंतरगत केंद्रिय सरकार राजस्व इखटा करती है दूसरा S GST, इसके अंतरगत राज सरकार राजस्व इखटा करती है तीसरा आई GST इसके अंतरगत अंतर राज्य विक्री के लिए सरकार द्वारा राजस्व इखटा किया जाता है हलाकि GST जिस वक्त लागू किया गया और जिस तरह से लागू किया गया उससे लाव की जगह नुकसान ही हुआ जब अर्थविवस्था नोटवंदी की वज़े से कमजोर हालत में थी तभी GST को लागू किया गया था एक देश एक टैक्स सुनने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन इसके अलावा देश में अन्य टैक्स भी वसूले जा रहे है वेरो रिपोर्ट जनातंत्र टीवी और अब बात करते हैं एक देश एक चुनाव की हाला कि देश में ऐसा पहले भी हो चुका है लेकिन मौजुदा हालात में इसके मुम्किन होने का पर सवाल है मोधी सरकार लगातार इसकी पैर भी करती आई है कि देश में एक बार चुनाव होना चाहिए लेकिन इससे लेकर सहमती अभी नहीं बन पाई है मोधी सरकार के दूसरे कारिकाल में एक देश एक चुनाव की चर्चाओं ने जोर पकड़ा ये पहला अफसर नहीं है जब एक देश एक चुनाव के मुद्दे पर चर्चा हुई बलकि कई बार विभिन मंचों में ये मुद्दा चर्चा का विशय बनता रहा एक देश एक चुनाव की विचार के तहट देश में चुनाव चक्र को इस तरह से सनरचित करने का प्रस्ताव है जिसमें लोकसभा और राज विधान सभाव की चुनाव का एक साथ कराए जाएंगे लोकसभा और राजु की विधान सभाओं की चुनाव एक साथ कराए जाने के मुद्दे पर लंबे समय से बहस चल रही है प्रधान मत्री मोदी ने इस विचार का समर्थन कर इससे आगे बढ़ाया है वैसे इस मुद्दे पर चुनाव आयोग, नीती आयोग, विधे आयोग और सम्मिधान समिक्षा आयोग विचार कर चुके हैं एक देश, एक चुनाव, लोकसभा और राजु की विधान सभाओं का चुनाव एक साथ करवाने का एक वैचारिक उपक्रम है देश में इनके अलावा पंचायत और नगर पालिकाओं की चुनाव भी होते हैं लेकिन एक देश, एक चुनाव के प्रक्रिया में इन्हें शामिल नहीं किया जाता बेश्व की मुद्दा आज बहस के केंद्र में हैं लेकिन 1952, 1957, 1962, 1962, 1967 में ऐसा हो चुका है जब लोकसभा और राजो की विधान सभाओं की चुनाव साथ साथ करवाए गए थे ये कराम तब तूटा जब वर्ष 1968 और 1979 में कुछ राजो की विधान सभाएं विभिन ने कारोर से समय से पहले भंग कर दी गई वर्ष 1970 में पहली बार लोकसभा चुनाव भी समय से पहले हुए थे ऐसे में ये प्रश्ण उठना सोभाविक है कि जब इस प्रकार चुनाव पहले ही करवाए जा चुके हैं तो अब क्या समस्या है हाला कि जानकार मांते हैं कि मौजुदा वक्त में ये संभव रही है और उकर एक छोड़ा से ब्रेक के लिए फॉर नौट दें आप देख रहे हैं जनतंत्र टीवी देश्वे पहले नौट बंदी फिर जीएस्टी और अब कोविड-19 ने MSME सेक्टर की कमर तोड़ कर रख दी है बड़ी बात ये है कि अब देश में एक तिहाई उद्योगों ने अपना कारोबास समेट ना शुरू कर दिया है All India Manufacturer Organization की रिपोर्ट कहती है कि 35 प्रतिशत MSME जोर से 30 वीजी Self-Employed Individuals अपना कारोबास समेट रहे हैं जब की 32 फीजी को 6 और 12 फीजी को 3 महिने में रिकवरी की उम्मीद है कोरोना दे तोड़ी MSME की कमर बंद होनी के कगार पर पहुचे उद्योग मुश्किल है 35 प्रतिशत रोजगार की वापसी AI MO के सर्वे में सामने आई हक्किकत कोरोना काल में जनतर टीवी लगातार MSME को लेकर आवाज उठा रहा है हम लगातार ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि MSME सेक्टर अपने सबसे बुरे दोर से गुज़र रहा है और सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए बड़ी बात ये है कि MSME सेक्टर को रोजाना खरीब 40,000 करोड से जादा का नुपसान हो रहा है ऐसे में अब All India Manufacturers Organization यानि के AIMO के सर्वे ने हकिका देश के सामने रखती है एक सर्वे के मताबिक एक तिहाई से अधिक MSME में रिकवरी का कोई आधार नहीं है रिकवरी का आधार ना होने से उद्योग बंद होने के कगार पर है 35% MSME, 37% स्वा नियोजित रोजगार पर खत्रा मंड़ा रहा है 32% MSME उद्योगों को उबरने में 6 महिने का वक्त लग सकता है 12% को उमीद है कि 3 महिने में उनकी स्थिती समहल सकती है खला कि जानकार मानते हैं कि उद्योगों की सिस्थिती के लिए केवल कोरोना जमेदार नहीं है बलकि नोट बंदी और जीस्टी के कारण उद्योग पहले से ही कई तरह की परेशानियां जेल रहे थे हाला कि पिछले दिनों प्रेस कांफरेंस के दौरान सरकार ने MSME के बुरे दौर को लेकर चिंता जाहिर की थी कि इंद्य मंत्री नेतिन गटकरी ने कहा कि MSME सेक्टर कठिन दौर से गुज़र रहा है देश में 6 करोड MSME हैं जिनमें 11 करोड से ज़्यादा लोगों को नोकरी मिली है गटकरी ने कहा था कि पहले डिट्रेस एसेस्पेंट पंड जिसमेंट पंड जिसमेंट 4,000 करोड का प्रापधान है दूसर फंड ऑफ फंड जिसमें 50,000 करोड का प्रापधान है यह distressed asset fund जो बना गया यह 4000 करोड का है जिसके लिए आज अनुमती मिली है अब यह 4000 करोड में आपको पता होगा कि MSME की कोई भी scheme जो bank loan देती है तो पहले भारत सरकार हमारा विभाग अगर एक लाग करोड का अगर लोन देती है तो उससे 1.5% यह 1500 करोड हम लोग CGTMSC करके insurance trust है हम उसमें पैसे भरते हैं और वो 75% loan की guarantee लेता है तो यह जो 4000 करोड रुपए है जो fund मंजूर हुआ है इसको वैसे 10 गुना अना चाहिए पर यह stress asset है NPA में आये है रिस्क है थोड़ी तो पाच गुना करके यह होगा 20,000 करोड का तो सरकार का साफ है कि MSM को लेकर वो संजीता है और उद्धियोगों को उबारने के लिए उसकी तरफ से कदम उठाये जा रहे हैं लेकिन ताजा सर्वे ने फिलहाल हकिकत देश के सामने रखती है बात है मौजुद हालात में कई कमपनियों के पास वर्कस को देने के लिए सेलरी तक की विवस्था नहीं है उमीर है कि सरकार इस दिशा में खाक्सों पर तयार योजनाओं को जल्द जमीन पर उतारने का काम करेगी ब्यूरो रिपोर्ट जनतन टीवी तो लॉक्डाउन की वज़े से देश की एकनॉमी को बड़ा नुकसान हुआ है सरकार एकनॉमी के सुधार करने के काफी दावे कर रही है विपक्षी पार्टी कॉंग्रिस के देटा राहूल गांधी भी अपने स्तर पर इंडस्ट्री के जानकारों से बाचीत कर रहे है इसी कड़े में राहूल गांधी ने बज़ाज आटो के मैनेजिंग डिरेक्टर राजिव बज़ाज से बात की इस बाचीत के दौरान राजिव बज़ाज ने देश की अरत्वेविसा, मजदूरों, रिलीट पैकेज और कोरोना को लेकर देश के हालात पर अपने विचा रखे कोरोना काल में कॉंग्रिस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी लगातार जानकारों से बातचीत कर रहे हैं समवात की कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज राहूल गांधी ने जाने माने उद्योग पती और बज़ाज ओटो के M.D. राजीव बज़ाज से बातचीत की कॉंग्रिस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी के साथ कॉरोना संकट को लेकर हुई बातचीत में बज़ाज ने भारत में लागू हुए लॉक्टाउन को ड्रकेनियन बताते हुए कहा कि उन्होंने दुनिया के किसी भी देश में इस तरह के लॉक्टाउन के बारे मे जबकि उनकी भॉगॉलिक स्थिती, जनमजात, प्रतिरोधक्षमता, तापमान बगेरा बिलकुल अलग है। सक्त लॉक्टाउन को लागू करने की कोशश के बावजूद लॉक्टाउन सही तरीके से लागू नहीं हो पाया, जिससे अर्थविवस्था प्रभावित हुई ह सक्त लॉक्टाउन ने कोरुना के कर्व के बजाए जीडीपी के कर्व को फ्लाट कर दिया है। मोधी सरकार ने कोरुना की वच्छ से प्रभावित एकॉनमी में जान फूकने के लिए 20 लाख करोड रुपए के भारी भरकम पैकेज का एलान किया। पैसे की सरूरत है। you have definitely decimated the economy. You flattened the wrong curve. You know it's not the infection curve. It's the GDP curve. This is what we have ended with the worst of both worlds. In many places in the world two thirds of the what the government has handed out has gone to organizations and to people as direct benefits. वेरास इंडिया इस पीन उन्ली 10% आपने पुराने रुख को दोहराते हुए अलोचना की राहुल गांधी ने कहा कि ये लॉकडाउन फेल है क्योंकि ये दुनिया का एकलोता लॉकडाउन है जिसमें केस बढ़ रही है दरसल भारत ने दो महिने के लिए पॉस बटन दबाया था लेकिन अब फिर देश पहले दिनवाली स्तिती पर पहुंच रहा है बिस्निस टेस्ट जनतंतर टीवी और फिलारत नहीं लेकिन खबरों का सलसला जानी है आप देख रहे हैं जनतंतर टीवी